दोस्तों जय हिंद, KHUNGAACADEMY में आपका स्वागत है। आज जो अग्निवीर का टेस्ट हुआ है उसमें जो सवाल पूछे गए हैं उन सवालों के ऊपर हम डिस्कस करेंगे। तो पहला सवाल आप यहाँ पे देख सकते हैं, इंदिरा गांधी गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है? तो इंदिरा गांधी गोल्ड कप जो है वो हॉकी में दिया जाता है, हॉकी टूर्नामेंट से है। तो आंसर आ जाएगा इसमें हमारा हॉकी। ठीक है, इंदिरा गांधी गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है? तो आंसर होगा हमारा हॉकी। दूसरा सवाल है, बिहार किस राज्य से अलग होकर एक अलग राज्य बना है? तो बिहार को अलग किया गया था बंगाल से। बंगाल प्रोविंस में आता था बिहार, और उससे अलग होके बना है राज्य बिहार, और बिहार से फिर अलग होके राज्य बना है झारखंड। तो ये सवाल पूछा था बिहार किस राज्य से अलग होके एक राज्य बना है, तो आंसर हमारा इसमें आएगा बंगाल। थर्ड सवाल देखते हैं, First country to send person on the moon, कि चांद पर सबसे पहले मानव भेजने वाला देश कौन सा था? तो इसमें आंसर आएगा अमेरिका, यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका पूरा नाम है, आंसर आ जाएगा यूएसए। नील आर्मस्ट्रांग गए थे पहले पर्सन जो नासा की तरफ से गए थे, और कौन से देश से संबंध रखते हैं? तो आंसर आ जाएगा इसमें हमारा USA. Next, which of the following satellite launch station, कौन सा एक उपग्रह के छोड़ने का एक जगह है हमारे यहाँ पे? तो आंसर आएगा श्रीहरिकोटा, आंध्र प्रदेश में है श्रीहरिकोटा, यहां से मिसाइल छोड़ी जाती है। Sriharikota is in Andhra Pradesh, ठीक है, आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट, शेख हसीना किस देश की प्रधानमंत्री हैं? तो शेख हसीना हमारा पड़ोसी मुल्क है बांग्लादेश, वहां की मुख्य प्रधानमंत्री हैं, तो आंसर आ जाएगा बांग्लादेश। ढाका कैपिटल है और शेख हसीना जी वहां की प्रधानमंत्री हैं। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट था कि नालंदा यूनिवर्सिटी कहां पर है? तो नालंदा यूनिवर्सिटी पता है हमें बिहार में है, कुमार गुप्त के द्वारा बनाई गई थी, बिहार में स्थित है नालंदा यूनिवर्सिटी। अब इसको दोबारा से जीर्णोद्धार किया गया है, दोबारा से स्टार्ट किया गया है, और बख्तियार खिलजी ने इसको डिस्ट्रॉय किया था। नेक्स्ट, सरदार सरोवर डैम किस नदी पर है? सरदार सरोवर डैम जो है वो नर्मदा नदी पर है, आंसर आ जाएगा नर्मदा, गुजरात में है ये।
नर्मदा रिवर। ठीक है, तो सरदार सरोवर डैम किस नदी पर है पूछा जाएगा, तो आंसर हमारा होगा उसमें नर्मदा नदी। और जो सबसे ऊंचा स्टैचू है, statue of unity Sardar Patel का, वो यहीं पर स्थित है। नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए, how many permanent members are there in security council. जो संयुक्त राष्ट्र की जो सिक्योरिटी काउंसिल है उसमें परमानेंट मेंबर कितने हैं? तो परमानेंट पूछेगा तो 5 परमानेंट मेंबर हैं, जो स्थायी सदस्य, इनको स्थायी सदस्य कहते हैं, और 10 होते हैं टेम्परेरी, जो 2 साल के लिए बनाया जाता है एक राष्ट्र को। भारत अभी वर्तमान में टेम्परेरी मेंबरशिप में है। तो टोटल अगर पूछता है तो 15 और स्थायी मेंबर अगर पूछा जाए तो आंसर आएगा हमारा उसमें 10। नेक्स्ट आप देख सकते हो इसमें पूछा गया है कि which is India's highest plateau, सबसे ऊंचा पठार कौन सा है भारत का? तो लद्दाख, लेह लद्दाख जिसको बोलते हैं, लद्दाख सबसे हाईएस्ट प्लेट्यू है। और अगर बड़ा पूछा जाए सबसे बड़ा प्लेट्यू कौन सा है तो डेक्कन का पठार आता है, लेकिन इसने पूछा है सबसे ऊंचा प्लेट्यू कौन सा है तो आंसर आएगा हमारा लद्दाख। एक मिनट, नेक्स्ट सवाल पूछा गया था what is the percentage of nitrogen in the atmosphere, वायुमंडल में नाइट्रोजन की मात्रा कितनी है? 78%। ठीक है, तो आंसर हमारा आ जाएगा 78%। अगर पूछा जाए ऑक्सीजन कितनी है तो आता है 21%। ठीक है, 20.9 भी लिखा हुआ आता है, या करीब 21% के आसपास जो है वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल देखेंगे, which is the smallest cell, सबसे छोटी का कोशिका कौन सी है? ये बायोलॉजी का सवाल है कि सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? Mycoplasma. Mycoplasma is smallest cell. ठीक है, तो आंसर था इसमें हमारा माइकोप्लाज्मा सबसे छोटी कोशिका है। अगला पूछा गया था सबसे बड़ा मैमल कौन सा है, यानी सबसे बड़ा स्तनपायी कौन सा है? तो ब्लू व्हेल, नीली व्हेल बोलते हैं, नीली व्हेल अंग्रेजी में बोलते हैं इसको ब्लू व्हेल। ठीक है, तो ये भी पूछा गया सवाल है जीडी में। नेक्स्ट, Which is the best source of water, fresh water, है ना, पानी का, साफ पानी का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है? तो बारिश का पानी, बारिश है ना, रेन वाटर। या कई बार ऐसा भी पूछता है सबसे फ्रेश वाटर, सबसे साफ पानी कौन सा है, तो बारिश का पानी या रेन वाटर जो है सबसे प्योरेस्ट वाटर आता है। ग्राउंड वाटर को भी हम साफ पानी में काउंट करते हैं, लेकिन बारिश का पानी जो है सबसे अच्छा स्रोत है साफ पानी का। अगला है speed of sound is depend on, है ना, इसमें थोड़ा सा डाउट है कि सवाल पूछा क्या था। अगर पूछे कि स्पीड ऑफ साउंड किस पे डिपेंड करती है, तो ये उसकी जो मटेरियल है, जितना सॉलिड मटेरियल होगा उतनी ही उसकी स्पीड ज्यादा होगी। ये जैसे हम बोलते हैं स्टील में ज्यादा है, पानी में थोड़ी सी कम है, हवा में उससे थोड़ी कम है, और निर्वात में वो बिल्कुल ट्रेवल नहीं करती। या हो सकता है इसमें ये पूछा हो कि जो ध्वनि की गति, ध्वनि में ऐसी कौन सी चीज है जो कभी प्रभावित नहीं होती, तो वो होता है फ्रीक्वेंसी। वो किसी चीज से प्रभावित नहीं होती, फ्रीक्वेंसी जो है कभी चेंज नहीं होगी। ठीक है, तो ये शायद पूछा गया था, आप देख लेना क्या था इसमें। How many chromosomes are there, तो 23 गुणसूत्र होते हैं टोटल, 23 जोड़े में होते हैं टोटल 46। ठीक है, तो कितने गुणसूत्र हैं? 23 होते हैं, और टोटल इनको पेयर में होता है तो टोटल कितने हो जाएंगे? 46। बीसीजी वैक्सीन कौन सी बीमारी से बचाती है? तो बीसीजी वैक्सीन जो है वो दी जाती है किस लिए? टीबी से बचाव के लिए, ट्यूबरक्लोसिस, टीबी को बोलते हैं ट्यूबरक्लोसिस। ये सबसे पहले टीका है जो लगाया जाता है जीरो डोज में, ट्यूबरक्लोसिस। ठीक है, टीबी से बचाता है बीसीजी। बीसीजी है bacillus Calmette Guerin. Next mathematics का सवाल था, 12x minus 1 है, आगे 143 है, तो 12x is equal to क्या हो जाएगा, 143 में प्लस कर देंगे 1, 144, और ये x को अगर मैं यही रखता हूं तो 144 को डिवाइड करेंगे 12 से, आंसर आ जाएगा 12। ठीक है, तो इस टाइप का एक सवाल था, हो सकता है थोड़ी बहुत रकम में कहीं चेंज हो, बाकी जनरल आइडिया यही है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में पूछा गया है कि पेट्रोल की कीमत बढ़ा दी गई है 5 रुपए, तो बोल रहा है 1320 रुपए में 2 लीटर पेट्रोल कम आता है, तो बताओ कि पेट्रोल की वर्तमान कीमत क्या है, अगर ये पूछा जाए तो इसमें हम क्या करेंगे, देखो 1320 रुपए है, पहले रेट था x, अब रेट हो गया है 1320 रुपये में x plus 5, और ये इक्वल रख देंगे 2 लीटर के हम, ठीक है। ये इक्वेशन को सोल्व करेंगे, इसको एलसीएम लेके इससे मल्टीप्लाई करेगा तो क्या आ जाएगा यहाँ पर हमारा 1320 x plus 6600 minus 1320 x और अपॉन में आ जाएगा ये x into x plus 1 sorry 5। तो इसका मल्टीप्लाई करके आगे 2 से वहां लेके चले जाएंगे सामने की तरफ। तो देखो इसको क्या करेंगे हम, ये दोनों तो कट जाएंगे, ये हमारे पास बचेगा 2x square minus sorry plus 5x और माइनस का 6600 is equal to 0। अब 2 10 आएगा यहाँ पे, सॉरी इससे भी मल्टीप्लाई करेगा तो ये 10 है, ये 2 से डिवाइड करेंगे तो आंसर हमारा ये आगे आ जाएगा x square plus 5x minus 6600 is equal to 0। अब इसमें कॉमन अगर हम लेते हैं एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पे 60x ले लेते हैं और माइनस में 55x minus 6600 is equal to 0, ठीक है। तो क्या आ जाएगा इसमें x common x plus 60 और इसमें माइनस 55 कॉमन ले लेंगे x plus 60। तो x का वैल्यू आ गया हमारे पास या तो माइनस 60 या x की वैल्यू आ गई माइनस 55, सॉरी प्लस 55। तो 55 रुपये रेट आ गया x का, 5 रुपये बढ़ गया, वर्तमान में पूछेगा तो 60 रुपये आ जाएगा। जो वर्तमान मूल्य होगा यानी प्रेजेंट में कितना आएगा, तो वो पहले 55 रुपये था, अब उसमें 5 इंक्रीज कर दिया हमने तो 60 रुपीज जो है उसका प्राइस आ जाएगा, बढ़ा हुआ मूल्य पेट्रोल का। तो ये 60 रुपीज जो था इसका करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट देखेंगे भाई, नेक्स्ट में देखो एक टीवी का मूल्य जो है 100 रुपये है, price of a TV is 100। 3 TV को बेचता है 274 रुपये 50 पैसे में, यानी सीपी अगर निकालें 3 टीवी का तो मल्टीप्लाई 3 से कर देंगे 300 आ जाएगा, है ना, 300 आ गया। और एसपी जो है वो है 274.5, यानी दोनों का डिफरेंस कितना आ जाएगा इसमें से, जो लॉस है इसमें से सिंपल हम देख सकते हैं, लॉस है, हानि है 25.5 रुपए की, ठीक है। और ये कितने पे है, 300 पे है, इंटू कर देंगे इसमें 100। तो इस इक्वेशन को जब हम सोल्व करेंगे तो हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा।
ठीक है, तो ये करीब 8.5% जो है हमारा इसमें आंसर आ जाएगा, 8.5% ये लॉस आ जाएगा हमारा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। एक समचतुर्भुज है, एक रोम्बस है जिसका एरिया इसने दे रखा है 390 सेंटीमीटर स्क्वायर और एक डायगोनल दिया 26 सेंटीमीटर का, है ना। तो पूछा है कि उसका दूसरा विकिरण बताओ, दूसरा डायगोनल का पूछा है। तो इसका दो एरिया का फार्मूला जो होता है, यानी क्षेत्रफल का जो फार्मूला है वो है half into D1 into D2। ठीक है, तो हाफ इंटू D1 जो है हमें दे रखा है 26, D2 हमें निकालना है, आगे हम रख देंगे इसमें 390 किया। तो ये D2 को मैं यहीं रखूं और उन दोनों को आगे लेके जाऊंगा तो 390 इंटू क्या आ जाएगा, 2 ऊपर चला जाएगा और 26 नीचे आ जाएगा। इसमें 2 से डिवाइड किया तो 13 बार, 13 से किया तो 30। ठीक है, तो D2 की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पर 30 सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये 30 सेंटीमीटर जो है हमें आंसर बताना था इसमें कि दूसरे विकर्ण की लंबाई क्या होगी। अब देखते हैं नेक्स्ट सवाल। दो संख्याओं का गुणनफल 4710 दे रखा है, उनका HCF और LCM यानी महत्तम और लघुत्तम के बारे में बोला है। तो महत्तम 15 बोल रहा है, LCM बताना है। तो क्या करते हैं, प्रोडक्ट ऑफ नंबर है ना, फार्मूला क्या है, दोनों संख्याओं का गुणनफल, product of numbers is equal to LCM into HCF into HCF। ठीक है, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे हमारा LCM हमें निकालना है इंटू 15, ये is equal to दे रखा है 4710। तो LCM is equal to क्या आ जाएगा, 15 जाके इसको डिवाइड कर देगा। ठीक है, इससे काट देंगे तो 15 चौके 60, 314। ठीक है, तो ये आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो क्या आंसर आ जाएगा हमारा 314, ये उसका हो जाएगा LCM। Next देखते हैं, ये कुछ संख्या दी थी कंटिन्यूएशन में और इसके आगे पूछा है नेक्स्ट क्या आएगा। तो आप देख सकते हो 3, ये 3 है, ये 3 का स्क्वायर है, ये फिर 3 का क्यूब है, फिर 4 है, तो 3 की पावर 5 जो है वो राइट आंसर आ जाएगा 3:5। ठीक है, तो उसकी मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, यानी 81 को एक बार 3 बार 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 81 इंटू 3 243 जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर आ जाता। नेक्स्ट देखते हैं, प्राइम नंबर 1 से 10 तक की संख्याएं जो है अभाज्य संख्या। तो अभाज्य संख्या कहां से शुरू होती है, 2 से, फिर 3 है, फिर 5 है, फिर 7 है, ये टोटल जो है अभाज्य संख्याएं 4, इन सबको टोटल कर लेंगे 17, ठीक है, 17 आंसर आ जाएगा, ठीक है, 17 आंसर आ जाएगा इसमें। नेक्स्ट है the height of a cylinder, है ना, एक बेलन दे रखा है ऐसे, ठीक है, और उसमें हाइट बतानी है हमें, रेडियस जो आर है वो दे रखा है 7 सेंटीमीटर और इसका वॉल्यूम दे रखा है, तो वॉल्यूम का जो फार्मूला है वो क्या होता है, पाई are square H, ठीक है। तो ये फार्मूला हम लगा देंगे 22/7 into 7 into 7 into height is equal to 2310, ठीक है। तो यहां h को अगर रखता हूं, ये दोनों जाके कट जाएंगे, वहां जाके 2310 डिवाइड कर देंगे 22 इंटू 7 से, ठीक है, 22 और गुणा 7 से इसको भाग कर देंगे तो हमारा आ जाएगा इसमें राइट आंसर, ठीक है। तो हम इसको डिवाइड किया 22 और 7 से तो 30 आंसर आ जाएगा। तो हाइट कितनी आ जाएगी ये हमारी, ये हाइट है, ये 30 सेंटीमीटर इसमें राइट आंसर होगा हमारा, ठीक है। तो ये एक मैथमेटिक्स का सवाल था, बिल्कुल बेसिक, जिसको फॉर्मूला याद है उसको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इस सवाल में। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखो भाई, ये एक सवाल है, कोई मूलधन है उस पर 3% 3 वर्ष के लिए 4% दर से साधारण ब्याज जो है वो 5600 रुपये मिलता है। अगर आपको कोई फार्मूला याद नहीं है तो एक फार्मूला याद रखो, SI is equal to P into R into T upon 100, ठीक है। तो ये हमें दे ही रखा है, P हमें निकालना है, rate of interest is 4%, time is 3 years upon 100 is equal to 5600। ये 56 है या कोई ऐसा हो सकता है कुछ दूसरी भी रकम दे रखी हो जो आसानी से कट जाएगी। तो P is equal to क्या आ जाएगा, 5600 अपॉन 4 इंटू 3 और मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से, तो ये हमारा जो है आंसर आ जाएगा प्रिंसिपल। इसको आप डिवाइड करके काट देंगे तो जो है राइट आंसर आ जाएगा इस सवाल में। नेक्स्ट देखते हैं, अब ये क्लर्क का मैं बता देता हूं, आर्मी क्लर्क जो था, अग्निवीर क्लर्क, इसमें मैथमेटिक्स में जो है करीब 5 से 7 या 6 से 7 सवाल जो है वो एडवांस मैथमेटिक्स से आए थे। एडवांस मैथमेटिक्स में जैसे एक सवाल आया था वो हाइट एंड डिस्टेंस वाला, जो ट्रिग्नोमेट्री का हाइट एंड डिस्टेंस है कि एक बच्चा खड़ा है पहाड़ के ऊपर, तो पहाड़ की भी हाइट लेनी है और फिर उस बच्चे की, और फिर वो क्या एंगल बनाता है ग्राउंड के साथ, ऐसा कोई सवाल था। तो 5 से 6 सवाल एडवांस मैथमेटिक्स से थे। अगर आपने उसकी प्रैक्टिस नहीं की है तो अभी आप प्रैक्टिस कर लो नेक्स्ट एग्जाम के लिए। साथ ही साथ एक एज का सवाल पूछा था, आयु का जिसको कहते हैं, और एक साइड टाइम एंड डिस्टेंस का भी सवाल। दूसरा, अगर इंग्लिश की पोर्शन की बात की जाए तो कॉम्प्रिहेंशन आए थे 2, जिनमें टोटल सवाल बने थे 10, तो कॉम्प्रिहेंशन भी आपको अच्छे नंबर दिला सकते हैं। दूसरा जो नेक्स्ट चीज है वो है आर्टिकल। 3 आर्टिकल आपसे पूछे गए थे और 4 नंबर पे जो है हमारे एंटोनिम सिनोनिम। एंटोनिम सिनोनिम भी 3 आए थे। एंटोनिम 2, एक तो एगोनी है, इसका हैप्पीनेस बनेगा, और एक है डोरमेंट, इसका शायद एक्टिव उसमें आंसर था, डोरमेंट होता है बिल्कुल स्थिर, ठीक है, तो उसका एक्टिव जो है शायद उसमें ऑप्शन अगर दिया होगा तो। फिर 3 एरर पूछे गए थे, ये भी मॉडरेट लेवल के थे। PQRS थोड़े लेंदी थे बट कोई ऐसा ज्यादा उसमें डिफिकल्टी वाली बात नहीं थी, आप आसानी से उनको सॉल्व कर सकते हैं। प्रेपोजिशन जो है डिटरमाइनर बेस्ड थी, तो 3 प्रीपोजिशन पूछी गई है। तो क्लर्क में अगेन 45 क्वेश्चन पूछे गए हैं, सॉरी 20 क्वेश्चन आए हैं, तो टोटल 45 क्वेश्चन आए क्लर्क के एग्जाम में। तो बेसिकली ये आपका पेपर है जो 13 नवंबर को लिया गया है, ये पैटर्न है बेसिकली, तो आप इसी तरीके से तैयारी करते रहें। अगर इससे रिलेटेड कोई आपको डाउट या कोई क्वेश्चन पूछना है तो कमेंट बॉक्स में आप हमें पूछ सकते हैं। Thank you, जय हिंद।